गुड मॉर्निंग आज हम करेंगे हिंदी में वर्क। हिंदी की जो ये वाली बुक है, ये हमको ओपन करनी है। Page number twenty five two five twenty five हमको ओपन करना है, ठीक है? हमारा टॉपिक है ई की मात्रा। अब देखो ये कौन सा ई है, हमने पहले भी ई की मात्रा किया था, अभी भी हम फिर से ई की मात्रा कर रहे हैं, बट पहले छोटा ई था, अभी बड़ा ई, ठीक है? ई की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा हम करेंगे। तो सबसे पहले हमारा व्यंजन है क। क को हमने अगर ये बड़ी ई की मात्रा इस तरह से लगाई तो क्या हो गया? की। इसी तरह से च च के बड़ी ई की मात्रा लगाई ची। इसी तरह से आप पहले व्यंजन को रिकग्नाइज करो कि ये कौन सा व्यंजन है, ये क्या है, ट है। ट के बड़ी ई की मात्रा लगाएँगे तो क्या हो जाएगा? टी। इसी तरह से त त के बड़ी की मात्रा ती, प के पी, र, री, श, शी, ह, ही। इस तरह से पहले आपको ये व्यंजन को पहचानना है, उसके बाद मात्रा लगा के रीड करना है। नेक्स्ट हम बाई पिक्चर देखेंगे। देखो, सबसे पहले हमारे पास से कौन सा व्यंजन है ये? च। च है और ये मात्रा कौन सी है? बड़ी ई की। तो च है और बड़ी ई की मात्रा को हम ऐड करेंगे। हम इसमें च में बड़ी ई की मात्रा ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा? ची। और ये क्या है? ल। तो ये क्या बना? चील। क्या बना ये? चील। ये क्या नाम है इसका? चील। इसी तरह से हमारे पास व्यंजन है त, और ये कौन सी मात्रा है? बड़ी ई की। तो हम इसके लगा देंगे तो इस तरह से ती बन जाएगा। और ये क्या है? र। तो ये कौन सा शब्द बना हमारा? तीर। इसको हम क्या बोलेंगे? तीर। नेक्स्ट हम देखेंगे प और प। प प दो व्यंजन है, तीसरा हमारे पास त है। हम इसमें मात्रा लगा के शब्द बनाएँगे, ओके। तो प में हमने प यहाँ पर लिखा और इस प में बड़ी ई की मात्रा लगा दी, तो क्या हो गया ये वाला प और ये पी, बड़ी ई की मात्रा लग गई, ये लग गई, ठीक है। तो पी और त, त में हमने आ की मात्रा लगाई तो क्या हो जाए, आ की मात्रा क्या होता है? आ ता, ठीक है। तो प पी ता, क्या हो गया ये? प पी ता। नेक्स्ट हम बहुत सारे जो वर्ड्स हैं हम पहले रीड करेंगे, कील, बील, मील, चील, इस तरह से आपको ये सारे धीरे धीरे से रीड करने हैं, ठीक है, बड़ी की मात्रा लगा लगा कर। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारे पास, पढ़े और समझे, ये भी हमें धीरे धीरे रीड करना है। मीरा की नानी घर आई, माता जी मिठाई और पानी लाइए। इस तरह से आपको एक बार में नहीं पढ़ना आएगा, आपको बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, कम से कम तीन से चार बार आपको ये सारे वर्ड्स रीड करने हैं, उसके बाद आपको सेंटेंस करने हैं, ओके।